नमस्कार साथी जन मैं स्वासेवा संयोजन समेती की सदस्य वीना सिंग स्वासेवा संयोजन समेती एवं विश्योवाणी संस्थान अभियान जबलपूर द्वारा दिनां 38-2020 दिन्रवी वार को निमानी बोली पर परिचर्चा का आयोजन आचारे संजी वर्मा सलिर जी के संरक्षन एवं अध्यक्षिता में सफर्ता पूर्वक किया गया कारिक्रम का शुभारम्ज खरगौन की श्रीमती रजिनी उपाध्याई जी के गणेश वंदना एवं पत्ना की श्रीमती पूनम कतरियार जी के सलसुती वन्ना से की गई कारिक्रम के मुख्य अतिथी अखिर निमान लोग परिसत के अध्यक्षे कुवर उदै सिंग अनूप जी थे एवं विशिष्ट अतिथियों के रूप में अपनी उपस्थिती दर्जे कराई भाशा विज्यानी मनी मोहन चौरे जी श्री राम गरीब पांडे विकल जी जानकी रमन महाविद्याले जबलपूर में दर्शन सास्त्य के प्याख्याता श्री कौशल दुबे जी एवं पश्चिव रेलवे जबलपूर में उप मुख्य सतरकता अधिकारी श्री वसंद कुमार शर्मा जी ने परिछल्चा का आगास किया बढ़वा के श्री शिशिर उपाध्याय जी ने कार्टिक पुनिमा में गाय जाने वाले गीक को गा कर राते पानी मा राते पानी मा तारा उतरी आया नरब राजी मा दीपक सिराया हमने कार्टिक पुनियो का गीत गाया नरब राजी मा दीपक सिराया ओमकार महराज की जतरा भराणी सासू नरदे संग देरानी जठानी रेवा मैया मा मै नरब राजी मा दीपक सिराया राते पानी मा तारा उतरी आया नरब राजी मा दीपक सिराया निमान की भोगोलिक इस्थिती से परिचे कराया शी सुरेश कुस्वाहा तनमे जी ने जो इस परिचर्चा के मुखे इस्तम्मे भी रहे तनमे जी ने बताया कि निमान अंचल मध्यप्रिदेश के पस्चिम भाग में इस्तित है इसकी सीमाओ में एक तरफ विंधाचल परवत और दूसरी ओर सत्पुरा परवत है और बीच में मानर्मदाजी की पावर नदी निमान को सम्रिद करती है पूरु निमान अंचल 15776 वर मीचल छेतर में फैला है जिसकी जन संख्या 2011 की जन गर्ना के अनुसार 74,11625 थी जो अब 1,001,001 अनुमानित है पूराणी काल में इसे अनुप जन पत कहा जाता था और बाद में इसे निमान की संग्या दी गई फिर इसे पस्चिम निमान की रूप में जाना जाने लगा निमान अन्चल में मुख्य रूप से खंडवा, बढ़वानी, बुरहनपूर, गौन, हर्दा एवं धार जिला की कुछ तसीले सम्मिलित है यहां की मुख्य बोली निमानी है और करीब 74 प्रतिशत लोगों में बोली जाती है 26 विधान सबा छेत्रे एवं 5 संसदिय छेत्रे हैं यहां की जलवाई उश्न है तनमे जी का कहना है कि साहित्य धर्म दर्शन, संगीत एवं कला की छटा, बिखेरता निमान, अंचल, उत्सो धर्मी के रूप में अपनी अलग पहचान रखता है निमान के बोली एवं लोग गीतों के बारे में पटल पर जानकारी दी सदा शिव कौतुग जी का कहना है कि बोली हमारी अमूली धरोहर एवं लोग विधाओं की समभाख होती है बोलीों में किसी भी जनपत की संपूर्ण संस्किती देखी जा सकती है निमानी का पारंपरी स्वरूप वाचिक रहा है और किसी भी पारंपरा के वाचिक स्वरूप के लिए अनुभव के हजारों वर्ष लग जाते हैं इसलिए इसकी लोग मनीशा में जड़े काफी गहरी और व्यापक होती है निमान का लोग जीवन गीत मैं काव्य है निमानी बोली में राजिस्थानी, मराथी, गुजराती, मालवी का इस्पष्ट प्रभाव देखा जा सकता है हिंदी भाषा का विकास बोलियों के बहुत बाद हुआ और हिंदी का स्वरूप निर्मान में आंचिलिक बोलियों एवं उत्ते भारत की कुछ लोग भाषाओं का सबसे ज़्यादा योगदान रहा है निमानी ध्वनियों की बोली है इसकी लायात्मक्ता इसकी मिठास है जिसे पढ़ना और लिखना कठिन है हिंदी संस्क्रित उर्दु फार्सी के शब्दों को अपनी में समाहित किया है समय के साथ सामन जिस से इस्थापित करके ही बोलियों का विकास संभव है कौतुक जी ने आग्रे किया कि हमें मात्र बोली को बचाय रखनी के लिए बिना संकोच उसका प्रयोग किया जाना चाहिए निमानी लोक गीतों में विवा, मरन, गंगौर के गीत सबसे अधिक संग्रहित हुए है मरन गीतों में शरीर की नस्वर्ता एवं आत्मा की अमर्ता के गीत है भक्ति गीत में गर्बा गर्भी गीत है जिन में राधा कृष्णे के विविद प्रेम प्रसंगों को दर्शाया जाता है निमाणी लोक कथाओं, लोकोक्तियों, कहावतों में निमाणी की संस्क्रिती प्रतिलक्षित होती है काश्वाणी फोपाल एवं दूरदर्शिन में कारे रत रहे अशोक तारिक जी ने निमाणी रचना हिरदासी मखप्यारी लागे असी निमाणी की धर्तिरे सुना कर अपने निमाण प्रेम को प्रदर्शित किया अशोक तारिक जी ने बताया कि खेमचंद जी महराद संथ सिंगा और नर्मदा जी के बिना निमाण का वर्णन अधूरा है संथ सिंगा जी निमाणी जन्मानस में इतने रचे बसे हैं कि उनका नाम लेकर शुरू किया गया कोई भी कार सफल ही होता है ऐसा वहां के लोगों का मानना है लोग तेहारों एवम बाल पर्व पर प्रकाश डालते हुए अशोक तारिक जी ने गडगोर पर्व की महत्ता को निमाणी जीवन में बखान किया और गडगोर में गाने जाने वाले गीत झलरिया कोगा कर पटल को रस में बनाया घर मारो दूर गगर मारी भारी घाटी चड़ी नहो रियो चंदा कैसे भरी लाओं जल जमनों का पानी गाज की गर जो सखीवाई में हू लोडो बरसे रे अंगना में किचल सखीवाई किन्य करे रे नाना प्रकार की खान पान तीउस्तियोहार लोग परमपराओं को अबाखान करते हुए अशोक तारिक जी ने निमान अंचल को पटल पर जीवन कर दिया गोविन शर्मा जी ने आज की रचनाओं पर प्रहार करते हुए गीद प्रस्तुत किया मनी मोहन चौरे जी ने निमानी बोली के वैग्यानिक अधियन के पक्ष को उजागर किया और विलंबित आ के महत्व को बताया जिसे आयोग वाचक वर्न भी कहा जाता है विलंबित आ जिस वर्न में लग जाता है उसकी दुहनी, वर्तनी, रूप और अर्थ सबके उपर अपना प्रभाव डालता है इसका प्रयोग निमानी में बहुतायत से किया जाता है अनेक उदाहरणों को प्रस्तुत करती हुए विलंबित आ का चौरे जी ने विस्तार से समझाया और शोतागणों में निमानी बोली के प्रती उत्सुकता बढ़ाई इसे तरह अनेक विश्ष्ट वर्णों को आधार बताती हुए चौरे जी ने निमानी को भाषा का दर्जा देने के लिए जोर दिया निमान का समपून परिचे दिया सौरब लार जी ने लार जी ने निमान का चित्रन करती हुए वहां के खान पान को पटल पर साज़ा किया डाल बाटी, पूरन पूली, जुआर का रोटा, भाजी हर्त्यों हर में बनाई जाती है यहां की प्राचीन वेजबूशा का जिकर करते हुए सौरब लार जी ने बताया कि निमानी धोती, अंगरखा, काली टोपी, फेटा या पगड़ी मुख्य रूप से यहां के परिधान थे जो अब सुविधा अनुसार बदल रहे हैं त्योहारों में राखी होली दैशेरा दिवाली के अतरिक्त माई गणगोर मुख्य त्योहार है, किसान अपने पश्यों को शुक्रिया कहने के लिए पोला का त्योहार भी मनाते हैं लाट जी ने गरीब आदमी का उल्टा पाउं कविता को पटल पर साजह किया आगा चाला ना पाछे जाए गरीब आदमी का उल्टा पाउं कर्जो करी ना बीजे लावा, बीज लाई ना पाणी मनावा, पाणी मनाई ना फसल बॉआवा, फसल काटी ना बाजार बतावा, भाव देखी ना गरीब आदमी का उल्टा पाव सेवा निविच शिक्षि का शांता गीते जीने मुहावरों को उनके अर्थ के साथ पटल पर साजा किया, घर घर फिरू नमाव घिरू, उट को लोन देने जालू, घर का वड़ी वनमा गई, वनमा लगी आग, वन विचारों काय करी, करम छोडी साथ, हाउ राणी, तू राण ना बुड़ा पामावडा पानी, निमान के त्योहारों में एक है संजा माता, जिसे रजिनी उपाध्याजी ने शोतागणों के समक्षे रखा, संजा माता त्योहार में छोटी छोटी बच्चियां दिवारों पर गोबर के गौरी शंकर जी घर किला बनाती हैं, और गीत ग गरेश वंदना कैसे अलग-अलग आउशरों में अलग-अलग होती हैं विस्तार से समझाया यहां हर अवसर के गीत हैं, चैत्रमास में बनाये जाने वाले त्योहार गणगौन में गाये जाने वाले गीत को गाकर शरत्रिवेदी जी ने पटल को उल्लास में बनाया विवाह में हर विधि के गीत गाया जाते हैं, हर त्योहार के गीत हैं अनेकों गीत गाकर शरत जी ने बताया कि कम समय में यहां के लोग गीतों का बखान करना संभव नहीं है देवी अनुपम रूप सुहाना अन्यपूर्णा थारा रूप की बलिहारी हो देवी शार्दा देवी अनुपम रूप सुहाना हिंदी और निमानी की रचनाकार पार्वती व्यास जी ने स्वरचित कविता सुनाया उधार छे अहिंसा बापु को अहिंसा जो देश ब उधार छे कासो चुकाओ कर जा अहिंसा को बाजार छे जो बहुत सुरिली और सटिक बन पड़ी परिचर्चा की सूत्रधार विनिता शेर्मा जी ने कारिक्रम को अपनी सहज और सरल निमानी बोली से सजाया और लगु कथा भी सुनाई ब्रजेश बडोले जी ने माना कि आधुनिक्ता ने निमान जन जीवन को प्रभावित किया है और इसके रूप को भी बदल दिया है संत सिंगा जी निमान साहित्ति के आधार है अखिल निमान लोग परिशत के सहयोग से 30,000 शब्द को तयार किये गए है खानपान की विवधिता को विस्तार से ब्रजेश बडोले जी ने प्रकाश डाला एवं धार्मिक प्रविति की महिलाओं के सुन्दर रूप को पटल पर वर्नित किया निमान अंचल अपने लोग संस्कृति लोग साहित्य कथाओं गीतों रीत रिवाजों एवं अपनी सरलता सहजिता के लिए जाना जाता है मुख्य अतिथी कुमर उदे सिंग जी ने बताया कि 1950 के बाद निमान का मौलिक साहित्य लिखित रूप में उपलब्द है माखनलाल चतुरवेदी जी की प्रेयना से 19 सितंबर 1903 में अखिल भारती निमान परिसत का गठन किया गया जिसे 2002 में पुनर गठी कर इसको अखिल निमान लोग परिसत का नाम दिया गया 19 सितंबर को संस्था के वर्षगाट के रूप में मनाए जाने वाला इस कार्यक्रम में साहित्य कारों एवं लोग कलाकारों को पुरस्कृत किया जाता है भारत में बोली जाने वाली भाषा हिंदी एवं इसकी समस्त बोलियों का जिक्र करती हुए परिचर्चा के अध्यक्ष आचारे संजी वर्मा सलिल जी ने कहा कि हिंदी के वर्ट व्रिक्ष को उसकी शक्ति उसकी उद्दादता इन बोलियों रूपी जणों से मिलती है बोलियों पर प्रकाश डालते हुए आचारे जी ने छुब्दुता दर्शाई बोली एवं भाषा स्वत्रिता आंदूलन मेराष्टे एकता का माध्यम बनी उन्हीं बोली भाषाओं को स्वत्र तोत्य राजी नीती ने राजी की इकाई बनने के बाद लोगों को लड़ाने का काम किया आचारे जी ने लोगों से आگरह किया कि अपने आसपास की बोलीयों को जाने और उन्हें अपने रचनाओं में समलित करें तब हमारी बोलियां जीवित रह सकेंगी आचारे जी ने बताया कि वर्शों सिव इस काम को विभन्य तरीकों से करते आ रहे हैं तात्या भील के बलिदान को याद करते हुए आचार्य जी ने आग्रे किया कि इन्हें सद्धांजली देने का सबसे अच्छा तरीका है कि इनकी बोली भाशा संस्क्रिति अपनाएं और उसे राश्टी की मुख्यधारा में समिलित करें लोग गीत परंपराओं का निमानी साहित्य से कुछ दोहए पटल पर साज़ा किये आचार्य जी ने हेत प्रीत की राबडी मिलकर पीजे वीर हेत बिना कालू कहे कडवी लागे खीर जोरू, गोरू, गोखुरू, तूप, तुवर की दाल एतरी चीज निमान की बोली मिसरी समान आचार्य जी का बोली प्रेम उनकी निमानी रचना से प्रदर्शित होता है जिसे वो समय समय पर पटल पर दोहो एवंगीत के रूप में प्रदर्शित करते हैं परिचर्चा के अंत में आचारे जी ने स्वरचित गित सुनाया मारागी तमारा छे रेवानी जलधारा छे पूरब पच्छम किलकारी अमरकंट की मान्यारी उंकारे सरनी महिमा तीर्थ महे सरकी नी गरिमा दर्शन भाग सवारा छे मारागी तमारा छे नदी नाला घाटी छे, काली चिकणी माटी छे, मेनतनी परिपाटी छे, चटनी रोटी भादी छे किर्साणी पौबारा छे हरी चूरनी धर्ती कर सोभा गजब बंदलगी कर हाथन म महदी प्यारी कानन मझुमकी न्यारी माथे टी का तारा छे अंगना सोना बर्खा खेत कपास सफेद खडा तात्या भिल असोक किसोर माखन दादा चर्नन धो आंगन धरो दुलारा छे मारा गी तमारा छे साथ संगात मती छोडो फिकर फजूल मती ओडो जै सिंगा जी तो अवतारी हिरदाम सुमिरी वानी गण गोरी त्योहारा छे मारा गी तमारा छे आचारी जी ने कविता के द्वारा संपूर निमान की छटा पटल पर विखेर दी हिंदी साहित्य के इतिहास नाम की किताब में आचारी रामचंद शुक्ल जी ने तेरा सो पचास से सत्रा सो इश्वी को भक्तिकाल का नाम दिया और इस दौर में के संत कवियों को एकत्रित किया जिसमें मत्यप्रदेश के बहुत से अंचलो का साहित्य वंचित रह गया है जिसमें मालवी, निमानी, गोडी, भीली, कोरकु समलिट है 1960 में धिरेंद वर्मा की लिखी किताब ग्रामीन हिंदी में भी निमानी का जिक्रे नहीं है आचारे जी ने निमानी साहित्य कारों से आग्रे किया कि निमान का साहित्य उपरब्द कराए जिसे आगे शोतकारियों में निमान का साहित्य सामिल हो सके पदमशी स्वर्गिय राम नरान उपाध्या जी को याद करते हुए आचार्य जी ने सभी निमानी साहित्य कारों से कहा कि साहित्य कार मासरश्वती के पुत्र है और बोलियां मासरश्वती जी का परिधान अत्ह किसी भी बोली के विकास के लिए हमें दूसरे बोलियों को भी सरक्षन देना पड़ेगा तबी हम गांधी जी के हिंदुस्तानी भाषा के सपने को साकार कर्ज रखेंगे परिचर्चम में सम्मिलित सभी प्रिस्टितियों ने निमान अंचल की लोक संस्क्रिति एवं निमानी बोली की मिठास को पतल पर सजाया सभी अतितियों, विशिष्ट अतितियों, मुख्य अतिति एवं अध्यक्ष को स्वागत किया श्रीमती आशा जैन जी ने एवं आभार प्रदर्शित किया मन्जू मिश्रा जी ने स्वासीवा संयोजन समीती एवं विश्ववाणी, संस्थान, अभियान, जबलपूर के सहयोग से बने इस पतल का परिशे दिया स्वासीवा संयोजन समीती की अध्यक्ष श्रीमती शुश्मा कर्चुली जी ने धन्यवाद